यह देखी काफी आसान question है, हो सकता आपको complicated लग रहा हो, लेकिन आप इसको थोड़ा सा observe करिए, तो यह क्या है, 1 प्लस log x की power 2 और 1 by x dx है, मतला यह अगर fx है, तो यह आपका उसका derivative पड़ा हुआ है, f dash x, ठीक है, यह 1 का 0 हो जाएगा, log x का 1 by x होता है, तो यह पूरा derivative का 1 by x हैगा, और यह fx की power n, f dash x form हो गई, तो उसका आपका क्या होता है, answer, 1 प्लस log x की power n प्लस 1 अपन n प्लस 1 कर लेते हैं, तो 2 प्लस 1, 3 अपन 3 प्लस c, यह आपका final answer हो गया,